हेलो और अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं aloo Kay Samosay. बिल्कुल बाज़ार जैसा टेस्ट, बहुत ही मज़ेदार होता है। इसके लिए हमें चाहिए मैदा दो कप, नमक आधा चाय का चम्मच, ज़ीरा आधा चाय का चम्मच, घी चार खाने के चम्मच, पानी आधा कप। मैदे में नमक, ज़ीरा और घी मिला दें और हाथ से इसे मिक्स करें तो क्रम्बली सा टेक्सचर आ जाएगा। इसके बाद थोड़ा थोड़ा करके पानी भी डालते जाएं और इसको गूंदते जाएं। इस तरह से सख्त सख्त सा गूंदना है, इसको नरम बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। इसके बाद डो को ढक के रख दें किसी गीले कपड़े से। मसाले के लिए हमें चाहिए आधा किलो आलू उबले हुए, मटर आधा कप उबले हुए, हरा धनिया चौथाई कप से लेके आधा कप, पुदीना आधा कप, हरी मिर्च एक खाने का चम्मच, आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, नमक हस्ब ज़ायका या एक चाय का चम्मच, लाल मिर्च पाउडर एक चाय का चम्मच, धनिया एक चाय का चम्मच, ज़ीरा एक चाय का चम्मच, हल्दी पाउडर चौथाई चाय का चम्मच, चाट मसाला पाउडर आधा चाय का चम्मच और गरम मसाला पाउडर एक चाय का चम्मच और ते, तेल चाहिए एक खाने का चम्मच। इसके अलावा डीप फ्राई करने के लिए मज़ीद तेल चाहिए। अब हम साबुत ज़ीरा और साबुत धनिया को भून के कूट लेंगे। इस तरह दरदरा सा होना चाहिए जैसा आपको नज़र आ रहा है। उबले हुए आलूओं को हम मैश कर देंगे, लेकिन इसको बहुत फाइनली मैश नहीं करना है, इसके कुछ पीसेस साबुत भी रहने हैं। भुना कुटा ज़ीरा मिक्स कर लें। इसके अलावा नमक, गरम मसाला पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, चाट मसाला, हल्दी, उबले हुए मटर, हरी मिर्चें, हरा धनिया और पुदीना, ये तमाम चीज़ें भी शामिल करके हम इन्हें मिक्स कर लेंगे। अब एक खाने का चम्मच तेल फ्राई पैन में गरम करें और इस जो मसाला तैयार किया है इसको दो मिनट के लिए भून लें। आंच तेज़ नहीं होनी चाहिए। अब इसे ठंडा कर लें और अब हम समोसे तैयार करेंगे। जो डो हमने तैयार की थी उसको मज़ीद फ्लावर डस्ट करें और उसके बाद थोड़ा सा इस तरह हाथों से मज़ीद गूंधें।
लंबाई में इसको इस तरह से कर लें और चार से पाँच या चाहें तो छः पीसेस भी कर सकते हैं। अब एक पीस लें और उसका पेड़ा बनाएं और उसको रोटी की तरह गूंद लें। थोड़ी मुश्किल होगी गूंदने में क्योंकि डो सख्त है, नरम नहीं है, लेकिन aloo Kay Samosay के लिए ऐसे ही डो चाहिए होती है। अब इसे बीच से काट के एजेस पे पानी लगा दें और इस तरह से जैसे वीडियो में नज़र आ रहा है इसको मोड़ लें। ये एक कोन की शक्ल बन जाएगी। अब इसके अंदर आलू का जो मसाला हमने तैयार किया था इसे भर के जो दो एजेस आपको नज़र आ रही हैं उनको आपस में जोड़ लें। अब थोड़ी देर इन समोसों को हवा में या फ्रिज में पाँच से दस मिनट के लिए रख दें तो ये थोड़े से सख्त हो जाएंगे। उसके बाद इसे डीप फ्राई कर लें। डीप फ्राई करने के लिए तेल हाई हीट पे नहीं होना चाहिए, मीडियम हीट पे फ्राई करें वरना ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे। मज़ेदार aloo Kay Samosay तैयार हैं, बिल्कुल बाज़ार जैसे। टेस्ट बहुत अच्छा है, खस्ता करारे। बस फ़र्क सिर्फ इतना है कि बाज़ार में गंदा तेल इस्तेमाल होता है और आपने घर में यकीनन अपने अपने और अपने घर वालों के लिए साफ़ सुथरा तेल इस्तेमाल किया होगा। एंजॉय कीजिए। अल्लाह हाफिज़।